मॉर्फोलॉजिकल चेंज है जो कि परमानेंट या जीनोटिपिक होता है under prolong stressful condition. Example के तौर पे Kangaroo Rat में देखें तो इनके जो एंसेस्टर थे उस समय पानी की जैसे जैसे कमी शुरू हुई, इन्होंने अपने अंदर एडाप्टेशन पैदा किया कि उस कमी को कैसे पूरा किया जाए पानी की। इन्होंने फैट का ऑक्सीडेशन स्टार्ट किया जिससे 90% वाटर की कमी को पूरा किया जा सकता है। साथ ही साथ इन्होंने हाईली कंसनट्रेटेड यूरिन प्रोड्यूस करना स्टार्ट कर दिया। तो हाईली कंसनट्रेटेड यूरिन में वाटर ज़्यादा से ज़्यादा रीअब्जॉर्ब हो जाता है बाय द किडनी. इसी तरह से प्लांट के केस में देखें तो जो बहुत ज़्यादा Xerophytic कंडीशन में प्लांट पाए जाते हैं वो भी इवॉल्व हुए। वहाँ पे थिक क्यूटिकल का फॉर्मेशन हुआ लीफ सरफेस पे ताकि एवापोरेशन या ट्रांसपिरेशन कम से कम हो। स्टोमेटा डीप पिट्स में थे ताकि स्टोमेटा लाइट सेंसिटिव होते हैं तो ये आसानी से ओपन ना हो सके। इन्होंने कैम पाथवे स्टार्ट कर दिया जो फोटोसिंथेसिस में हम लोग पढ़ेंगे। लीव्स स्पाइंस में कन्वर्ट हुई।